करेंगे फ्रीफार के बारे में किस आयडी के लाइक सबसे ज्यादा है फ्रीफार्य में कौन सा प्लेडियर सबसे हायर लेवल करें और फ्रीफार का सबसे पहला करेक्टर कुन सा था ऐसे ही अमेजिंग ग्यार अफेक्ट जाने के लिए बने रहे वीडियो के आन्द तक इफेक्ट नमबर 11 आपको पता है कि फ्रिफायर का सबसे रेर बंडल कुन सा है का आंसर है ग्रिन क्रिमिनल बंडल दिया दोस्तों और इसके पिज़े का रिज़ान है कि मॉस्ट आप प्लेयर के लिए ये बंडल अविलेबिलिटी ही नहीं है इस बंडल की इसलिए ये बहुत ही रेर है प्रेक्ट नमबर 10 आपकी इस बेटर ग्राउंड की सबसे बड़ी और प्रप्लिलर दो गेम से PUBG और Free Fire दोनों ही बेटर ग्राउंड की है Free Fire को डाउनलोड करने वाले PUBG से कई ज़्यदा है और Active Player की बात करे तो इस तरह है PUBG से Free Fire कई ज़्यदा आगे PUBG डेली खेलने वाले है करिबन 6 करोड से ज़्यदा प्लेयर से But Free Fire की बात करे तो डेली फ्रिफायर को खेलने वाले करीबन 10 करोड से भी ज्यदा लोगे That's amazing Fact No.9 क्या आपको पता है कि फ्रिफायर में किस ID में सबसे ज्यदा लाइक से नहीं तो जले बताता हूँ वो ID है बट आटा 500 के एंड उसके हाल में 3 लेक्स से भी ज्यदा लाइक से भी मौझूद है That's amazing Fact No.8 पता है कि फ्रिफायर में सेलिब्रिटिस के करेक्टर मौझूद है जैसे कि क्रिष्टियान और टोनालडो रिती गरोशन और डीजे आलोग जैसे तो आपको बता है कि उस सेलिब्रिटिस को फ्रिफायर ने कितने पेसे दिये होगे तो बात करें DJI लोग की तो उसके करिबन 32 करोड दिये गए है उसके करेक्टर फ्रिफायर में यूज़ करने के लिए और जै करेक्टर है जो कि रितिक रोशन का है तो उससे करीबन 60 करोर रुपय दिये गई है उसका करेक्टर प्रिफायर में यूज़ करने के लिए अब बात करते है कोरोना की कोरोना करेक्टर ती बात करें तो उसका वो है क्रिष्टियन रोनालो का करेक्टर है तो उससे करीबन 260 करोर रूपय दिये गए उसका केरेक्टर प्रिफायर में यूज करने के लिए लिए जैट्स गजब 7 प्रिफायर में सबसे पहले किस गन की स्किन लॉंच हुई थी उस गन का नामे यूएमपी चिया और आप वह इमेज देख सकते हो कुछ ऐसी दीखती थी यूएमपी यह फर्स स्किन लॉंच की थी फ्रिफायर ने फ्रेक्टर नमबर सिक्स तक उसकी पहली एर गन कौन से थी पता आपको वह गन थी M4F1 चैना दोस्तों और SMG गन की बात करें तो वह पहली गन थी UMP स्कूर में पाले तो वह बहूबा सा झोटा है ना M1014 पहली स्कूर्ट गन थी přिप्रिफायर की जब नहीं नहीं लुंच होी थी क्षक्ड नमबर स्कूरम में सबस्यों पहले इमोट कौन सा था पताए प्रिफायर ने सबसे पहले 6 इमोट लॉंच किये थे आप देख सकते हैं इस इमेज में उसमें से फिर्स्ट वाला इमोट था ये हाई करने वाला हिलो करने वाला और और बाकी के पाइच भी आप देख सकते हैं क्या आपको पता है कि जब फ्रिफायर नहीं नहीं लॉंच हुई थी तब कितने एमबी की थी वो गेम तो आंसर हैं उनली 56 एमबी की थी यहां दोस्तों सिर्फ 56 एमबी की थी बट अभी की बात करें तो 700-800 एमबी के पास पहुच गई है और लेटेस वर्जन की बात करें तो हाल में उसका वर्जन चल रहा है 1.62.6 सिरी व्याशन नमबर हुच पता है कि आपको Posta है कि गरीनर फ्रिफायर का सबसे पेहला करेक्टर कौन से था य थी ओणसर एक केली नाम की एक फिमेल करेक्टर जिहां दोस्तों केली करेक्टर ही फ्रिफायर की सबसे पहली करेक्टर फेक्ट नमबर टू क्या आपको बता है कि फ्रिफायर गेम में बर्मुडा मेप में इसता कौन सा लोकेशने जहां पर सबसे ज़्यादा प्लेयर्स लेंड करते हैं तांसरे क्लोक टावर मैं आपको बता है दूदर हर बिटर ग्राउंड में 50 प्लेयर्स होते हैं तो उसमें से क्लोक टावर में ही 40-50 प्लेयर्स लेंड करते हैं बर्मुडा मेप में फेक्ट नमबर वन क्या आपको बता है कि फ्रिफायर में सबसे हायर लेवल वाला प्लेयर कौन सा है उसका नाम है INF LIDER और यह एक ब्राजिलियन प्लेयर है और उसका लेवल नमबर है 94 लेवल पर भी तैट्स गजब झाल झाल झाल